Placenta posterior हो तो बेबी आगे की तरफ होता है। Placenta अपर सेगमेंट में हो तो बेबी लोअर सेगमेंट तक नज़र आता है। Placenta posterior हो तो baby boy या girl कुछ भी हो सकता है। आइए इस 25 वीक्स बेबी को देखते हैं। ये बेबी ब्रीच है और देखें किस तरह अपनी लेग्स फैलाए हुए है। इस बेबी की बैक यानी कमर ऊपर की तरफ है और फेस पीछे की तरफ है, यानी placenta के पास। Placenta pregnancy में पैदा होने वाला वो अहम ऑर्गन है जो माँ और बच्चे के दरमियान कनेक्शन का काम करता है। इसकी वजह से बेबी के फेस या बॉडी पर कोई निशान नहीं आ सकता। Placenta यूट्रस की किसी भी दीवार पर लगा हो सकता है। Placenta के तकरीबन दरमियान से एक कॉर्ड निकल रही होती है जो बच्चे की अम्बिलिकस से अटैच होती है। यूँ बेबी यूट्रस के अंदर माँ से अपनी खुराक और ऑक्सीजन एक्सचेंज करता रहता है और ग्रो करता रहता है। बेबी की बर्थ के बाद placenta भी डिलीवर हो जाता है। एक नॉर्मल pregnancy में placenta का औसतन वज़न 500 ग्राम यानी तकरीबन आधा किलो के बराबर होता है। बेबी का जेंडर देखते हैं। आजकल मेरे पास बेबी बॉयज़ के स्कैन ज़्यादा आ रहे हैं। जी हाँ, ये बेबी भी baby boy है। देखें, ब्रीच बेबी है और इसका जेंडर कितने आराम से और वाज़ेह तौर पर देखा जा सकता है। बच्चे की हार्ट बीट से बच्चे के जेंडर का ताल्लुक़ नहीं होता। मज़ीद आप क्या जानना चाहते हैं, कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन कीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Keep watching Ultrasound_drsamra_kesath।